Hello friends, welcome to Ravi Aditi classes. आज के वीडियो में मैं आपके लिए फिर से पॉलिटी के टॉप 100 एमसीक्यू लेकर आई हूँ। मैंने सारे क्वेश्चंस एग्जाम ओरिएंटेड लिए हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा। इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel Ravi study IQ GK से मिल जाएगा। बढ़ते हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who among the presidents of India was the governor of Bihar? Bharat के राष्ट्रपतियों में से कौन बिहार का राज्यपाल रह चुके थे? And the correct answer is option D, both A and B. दोस्तों, डॉक्टर जाकिर हुसैन देश के थर्ड प्रेसिडेंट रहे हैं और श्री रामनाथ कोविंद जी देश के फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट रहे हैं। अगर हम एज अ गवर्नर इनका टेन्योर देखें डॉक्टर जाकिर हुसैन जी का, तो वो रहा है 1957 से लेकर 1962 तक, और श्री रामनाथ कोविंद जी का टेन्योर रहा है as a governor of Bihar 2015 से लेकर 2017 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। Who was the first president of India elected unopposed? निर्विरोध रूप से चुने गए भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? And the correct answer is option A, Neelam Sanjiva Reddy. इनका टर्म ऑफ ऑफिस रहा है 1977 से लेकर 1982 तक as a president of India. और दोस्तों ये भी ध्यान में रखिए कि नीलम संजीव रेड्डी आंध्र प्रदेश के फर्स्ट सीएम थे और एज अ सीएम उनका टेन्योर रहा 1956 से लेकर 1960 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। Who among the presidents of India has been associated with the trade union movement? Bharat के राष्ट्रपतियों में से किनका संबंध ट्रेड यूनियन आंदोलन से रहा है? And the correct answer is option A, Varaha Venkat Giri. इनको शॉर्ट में वीवी गिरी के नाम से भी जाना जाता है। ये देश के फोर्थ प्रेसिडेंट रहे हैं। इनका टेन्योर रहा है 1969 से 1974 तक। दोस्तों अगर ट्रेड यूनियन आंदोलन की बात करें तो आज़ादी से पहले 1928 में ये मजदूरों के अधिकार के लिए ट्रेड यूनियन आंदोलन का हिस्सा रहे अंग्रेजों के खिलाफ। Next question, what is the term of the president? राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? And the correct answer is option A, for the five years from the date he और she enter to the office. दोस्तों राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है पाँच साल का। और मैं आपको एक और बात बता दूं, सबसे कम समय के लिए आए थे डॉक्टर जाकिर हुसैन, सिर्फ दो साल के लिए, क्योंकि जब ये राष्ट्रपति बने थे तभी इनकी मृत्यु हो गई थी। डॉक्टर जाकिर हुसैन का टेन्योर सबसे कम रहा है, सिर्फ 1967 से लेकर 1969 तक। ये सबसे कम समय के लिए राष्ट्रपति रहे डॉक्टर जाकिर हुसैन, ध्यान में रखिएगा। Next question, Which president of India is known as missile man? Bharat के किस राष्ट्रपति को मिसाइल मैन की संज्ञा दी जाती है? And the correct answer is doctor APJ Abdul Kalam. दोस्तों ध्यान में रखिए, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी देश के इलेवेंथ प्रेसिडेंट रहे हैं। इनका टर्म ऑफ ऑफिस रहा है 2002 से लेकर 2007। इनका डेट ऑफ बर्थ है फिफ्टींथ अक्टूबर 1931। इनका जन्म हुआ है तमिलनाडु के रामेश्वरम में। ये एक बहुत ही अच्छे साइंटिस्ट थे और इन्हीं वजह से इनको मिसाइल मैन के रूप में जाना जाता है। Next question, who among the chief justice of India served as the president? Bharat के मुख्य न्यायाधीशों में से किसने राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया है? And correct answer is option A, justice M Hidayatullah. दोस्तों ध्यान में रखिए, इनका टर्म ऑफ ऑफिस रहा है थर्टी फर्स्ट अगस्त 1979 से लेकर थर्टींथ अगस्त 1984 तक ये भारत के प्रेसिडेंट रहे हैं और साथ ही साथ ये इसके पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी रह चुके हैं। कौन? जस्टिस एम हिदायतुल्ला। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। He represent the nation but does not lead the nation. To whom does this statement apply? वह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता है। यह उक्ति किस पर लागू होती है? And correct option is option A, president of India. दोस्तों ये क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है। देखिए, हेड ऑफ द स्टेट कहा जाता है, head of the state president को, मतलब राज्य का प्रमुख। देखिए यहाँ पर स्टेट के दो मतलब होते हैं। अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 12 पढ़ोगे ना, वहां पर आपको स्टेट का डेफिनेशन मिलेगा। इस स्टेट में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट सब कुछ आता है। तो पूरे नेशन का हेड ऑफ द स्टेट आप किसको बोलते हैं? अपन प्रेसिडेंट को बोलते हैं। लेकिन आपको पता ही है कि प्रेसिडेंट जो है वो किसकी एडवाइस पे काम करता है? प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे काम करता है। तो सारा पावर, रियल अथॉरिटी एक्चुअली में होती है प्राइम मिनिस्टर के पास, लेकिन सिर्फ नाम के लिए नॉमिनल हेड जो होता है वो होता है प्रेसिडेंट। और इसीलिए बोल रहा है कि ये नेशन को रिप्रेजेंट तो करता है लेकिन नेशन को लीड नहीं करता है। कौन? President of India. एक्चुअल में नेशन को लीड करते हैं कौन? Prime minister of the nation. Clear है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। A resolution regarding the removal of the Vice President of India from office can be brought in which house of the parliament? Bharat के उप राष्ट्रपति को पद से हटाने संबंधी प्रस्ताव संसद के किस सदन में लाया जा सकता है?
And correct option is option A, only in Rajya Sabha. देखिए दोस्तों, वाइस प्रेसिडेंट को अगर रिमूव करना हो तो वो सिर्फ राज्यसभा से ही उस, में ही उसका प्रपोजल लाया जा सकता है। लेकिन अगर हम प्रेसिडेंट की बात करें तो प्रेसिडेंट को हटाने का जो प्रोसेस होता है उनको कहा जाता है इम्पीचमेंट। इम्पीचमेंट के प्रोसेस को किसी भी हाउस से स्टार्ट किया जा सकता है, लोकसभा से भी और राज्यसभा से भी। मतलब प्रेसिडेंट को हटाने का जो प्रोसेस है उसको लोकसभा और राज्यसभा किसी भी हाउस से स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट को हटाने का जो प्रोसेस है उसको सिर्फ राज्यसभा में ही स्टार्ट किया जाता है। Next question, Who will be the first to assume the office of the president in the event of death of the president, resignation और रिमूवल? राष्ट्रपति की मृत्यु, त्यागपत्र और हटाए जाने की स्थिति में राष्ट्रपति का पदभार कौन सबसे पहले ग्रहण करेगा? And correct answer is option A, vice president. देखिए दोस्तों, प्रेसिडेंट का जो ऑफिस होता है वो कभी भी खाली नहीं रह सकता, कोई ना कोई उस पोस्ट में ज़रूर काम करेगा। अब देखिए, अब मान लेते हैं कि प्रेसिडेंट नहीं है, वो बीमार है या कोई भी कारण से वो कुछ टाइम के लिए नहीं है, तो उनकी जगह उनका काम देखेंगे वाइस प्रेसिडेंट। वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं है तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। अब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर जज होंगे वो उनकी पोस्ट पर रहेंगे। प्रेसिडेंट होना ही चाहिए, अगर नहीं है तो वाइस प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं है तो सीजेआई, और सीजेआई भी नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट का सीनियर मोस्ट जज। क्लियर है? तो सबसे पहले कौन आएगा? Vice president. नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। Member of which house of the state or parliament do not participate in the election of either the president or the vice president? राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति किसी के भी निर्वाचन में राज्य अथवा संसद के किस सदन के सदस्य भाग नहीं लेते हैं? And correct option is option A, member of state legislative assembly. देखिए दोस्तों, ये जो लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर हैं ना वो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और ना ही वाइस प्रेसिडेंट के। अगर हम प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने वाले लोगों को देखें, मैं यहाँ पर आपको समझाती हूँ। देखिए, प्रेसिडेंट के इलेक्शन में कौन चुनाव में भाग लेता है? इलेक्टेड एमपी और एमएलए। एमपी कहाँ के? देखिए हमारे पार्लियामेंट में दो हाउस हैं, लोकसभा और राज्यसभा। तो इन दोनों के इलेक्टेड मेंबर, लोकसभा और राज्यसभा के इलेक्टेड मेंबर, और स्टेट में जो लेजिस्लेटिव असेंबली होती है, विधानसभा होती है, वहाँ के इलेक्टेड मेंबर। सिर्फ elected member, nominated member participate नहीं करते। और अगर हम वाइस प्रेसिडेंट में के चुनाव में भाग लेने वाले को देखें तो लोकसभा और राज्यसभा के इलेक्टेड और नॉमिनेटेड दोनों मेंबर। लेकिन याद रखिए सिर्फ जो है एमपीज पार्टिसिपेट करते हैं, एमएलएज पार्टिसिपेट नहीं करते, मतलब विधानसभा के सदस्य जो हैं वो वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। तो आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि ये जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है, विधान परिषद, इनके मेंबर तो ना प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और ना ही वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, इसलिए हमारा ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। What is the minimum number of Lok Sabha members required to move a no confidence motion in the Lok Sabha? Lok Sabha में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए लोकसभा सदस्यों की न्यूनतम कितनी संख्या होनी चाहिए? And correct option is option A 50। याद रखिए दोस्तों, नो कॉन्फिडेंस मोशन को लाने के लिए लोकसभा में 50 मेंबर्स तो होने चाहिए, ये मिनिमम नंबर है। Next question, the Prime Minister of India is usually a member of which house? Bharat का प्रधानमंत्री सामान्यतः किस सदन का सदस्य होता है? Correct answer is option A Lok Sabha. दोस्तों, भारत का जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो एक्चुअली में एमपी ही तो होता है, या तो वो लोकसभा से आएगा या तो वो राज्यसभा से आता है, लेकिन यूजुअली लोकसभा से आता है। अच्छा, एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए आप मुझे। सपोज आप प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते हैं, लेकिन ना तो आप एमपी हैं ना तो आप एमएलए हैं, क्या आप प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं बिना एमपी या एमएलए हुए? तो याद रखिए, कोई भी जो है वो प्राइम मिनिस्टर बन सकता है, लेकिन छह महीने के अंदर उसको या तो लोकसभा का मेंबरशिप लेना पड़ेगा या तो फिर राज्यसभा का। मतलब कोई भी आम जनता प्राइम मिनिस्टर के रूप में चुनी जा सकती है, लेकिन उसको छह महीने के अंदर लोकसभा का या फिर राज्यसभा का सदस्य बनना ही होगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। The total number of minister in the cabinet shall not exceed 15% of the total number of members of the Lok Sabha, including the Prime Minister, by which constitutional amendment this provision was made? मंत्रिमंडल के कुल मंत्रियों की संख्या प्रधानमंत्री सहित लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या के 15% से अधिक नहीं होगी। यह प्रावधान किस संशोधन के द्वारा किया गया? And the correct answer is option A ninety first constitutional amendment 2003 के थ्रू। दोस्तों एक बात सोचिए, हमारे लोकसभा की जो टोटल सीट है वो है 543। अब देखिए, क्या ऐसा हो सकता है कि सभी एमपीज को खुश करने के लिए एक एक मिनिस्ट्री दे दिया जाए? कम से कम ढाई तीन सौ मिनिस्ट्री बनाकर हर इंसान को एक एक मिनिस्ट्री दे दिया जाए, तो फिर तो गलत हो जाएगा ना, भारत का पैसा जो है वो डूब जाएगा मिनिस्टर की सैलरी पे करने में। तो कहीं ना कहीं एक लिमिटेशन की ज़रूरत तो थी, तो यही लिमिटेशन तय कर दिया गया नाइन्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2003 के थ्रू। क्या बोला गया कि लोकसभा के जो टोटल मेंबर्स होते हैं, अभी लोकसभा में टोटल कितने मेंबर्स हैं 543, इसका अगर हम 15% करें इसका अगर हम 15 परसेंट करें तो कितना आता है? लगभग 81.2, मतलब मैक्सिमम जो है वो 82 मिनिस्टर्स ही हो सकते हैं। और ये जो लिमिटेशन फिक्स किया गया है ना पार्लियामेंट में, ये स्टेट लेजिस्लेचर में भी यही नंबर है। वहाँ पर विधानसभा की जो कुल सीटें हैं उसका 50 परसेंट ही, 15 परसेंट ही, 15 प्रतिशत ही जो है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हो सकते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। Which article of the Constitution of India provides that the executive power of every state shall be exercised in such a manner that the executive power of the union is not adversely affected? Bharat के संविधान के किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग इस प्रकार किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति पर कोई प्रतिकूल प्रभाव ना पड़े? And correct answer is option A, article 257। देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन को हम समझते हैं। हमारे यहाँ पर दो तरह की सरकार है, एक है सेंट्रल गवर्नमेंट और दूसरा है स्टेट गवर्नमेंट। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ पर है फेडरल सिस्टम। फेडरल सिस्टम मतलब क्या होता है? जहाँ पर पावर का डिस्ट्रीब्यूशन हो, सारा पावर किसी एक के पास ना हो बल्कि पावर्स बटे हुए हों। कुछ पावर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है और कुछ पावर जो है वो स्टेट गवर्नमेंट के पास है। तो स्टेट गवर्नमेंट अपने पावर को इस तरीके से यूज करेगी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पावर जो है एडवर्सली इफेक्ट ना हो। और ये बात कही गई है आर्टिकल 257 में कि स्टेट गवर्नमेंट अपने एग्जीक्यूटिव पावर का इस तरीके से एक्सरसाइज करेगी कि सेंट्रल गवर्नमेंट का एग्जीक्यूटिव पावर डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। तो ये है हमारा आर्टिकल 257। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। Under whom the executive function in the Indian political system works? भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका किसके अधीन काम करती है? Correct answer is option A, legislature. इसको भी समझना होगा, हम यहाँ पर एक छोटा सा डायग्राम के थ्रू समझते हैं। देखिए, गवर्नमेंट दो तरह की है, एक है सेंट्रल गवर्नमेंट और दूसरा है स्टेट गवर्नमेंट। स्टेट गवर्नमेंट को थोड़ी देर के लिए आप हटा दो, हम बात करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की। गवर्नमेंट के हैं तीन पार्ट, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। लेजिस्लेचर क्या काम करती है? लॉ मेकिंग का, ये कानून बनाती है। एग्जीक्यूटिव ये जो लॉ बनाया है उसको इन्फोर्स करती है। अब लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव सही काम कर रहे हैं या नहीं, ये देखती है जुडिशरी। अब अगर हम यूनियन में लेजिस्लेचर की बात करें तो कौन बनाता है यहाँ पर कानून? पार्लियामेंट। और पार्लियामेंट के कितने हाउस हैं? लोकसभा और राज्यसभा। क्लियर है? अगर हम एग्जीक्यूटिव की बात करें तो इनमें कौन-कौन आते हैं? इनमें प्रेसिडेंट भी आते हैं, वाइस प्रेसिडेंट भी आते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी आते हैं, प्राइम मिनिस्टर भी आते हैं और अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया भी आते हैं। देखिए दोस्तों, पार्लियामेंट के तीन अंग होते हैं, एक लोकसभा, एक राज्यसभा और एक प्रेसिडेंट। दो हाउस है, लोकसभा और राज्यसभा, और तीन अंग है, मतलब तीन पार्ट है प्रेसिडेंट। तो जो एग्जीक्यूटिव में प्रेसिडेंट आता है वो तो लेजिस्लेचर में भी आ गया, और ये जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर हैं ये भी तो एमपीज ही होते हैं ना लोकसभा या राज्यसभा के। तो आपको दिख रहा है ये एग्जीक्यूटिव एक्चुअली में आया तो लेजिस्लेचर से ही है। प्रेसिडेंट पार्ट हो ही चुका है पार्लियामेंट का, council of minister, prime minister है ही एमपीज। इसीलिए बोला रहा है यहाँ पर कि जो एग्जीक्यूटिव है वो खुद लेजिस्लेचर के अंडर में आता है। क्लियर है? देखिए यहाँ पर हिंदी में भी आपको समझ में आ रहा है कि कार्यपालिका जो है ये विधायिका के अंतर्गत काम करती है, ये जो एग्जीक्यूटिव है वो लेजिस्लेचर के अंडर में काम करती है। यही है, इसलिए हमारा आंसर है ऑप्शन ए लेजिस्लेचर। जो एग्जीक्यूटिव है वो खुद लेजिस्लेचर के अंडर में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम। Who become the first home minister and later defence minister in Nehru's cabinet? Nehru की कैबिनेट में पहले गृह मंत्री और बाद में रक्षा मंत्री कौन बने? And correct answer is option A Kailash Nath Katju. ये बहुत ही स्टैटिक क्वेश्चन है। कैलाश नाथ काटजू जो है वो सबसे पहले तो होम मिनिस्टर बने, फिर बाद में डिफेंस मिनिस्टर बने। कब? नेहरू जी के कैबिनेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which prime minister of India passed away suddenly in abroad? Bharat के किस प्रधानमंत्री का विदेश में आकस्मिक निधन हुआ? And correct answer is option A Lal Bahadur Shastri. दोस्तों जब लाल बहादुर शास्त्री जी हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर थे तो वो एक्चुअली में गए थे उज्बेकिस्तान। और ये क्यों गए थे? ये पाकिस्तान के साथ समझौता करने गए थे और अचानक से इनकी मृत्यु हो गई। अब कुछ लोग कहते हैं इनकी इनका जो डेथ हुआ है वो हार्ट अटैक के कारण हुआ है और कुछ लोग बोलते हैं कि इनको जहर देकर मारा गया है। अब ये एक मिस्ट्री है आज तक कि लाल बहादुर शास्त्री जी की डेथ हुई कैसी थी। और मैं आपको बता दूं कि 11 जनवरी 1966 में इनकी डेथ हुई थी। ये आज भी एक मिस्ट्री है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री जी की डेथ कैसे हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Which leader did not attend parliament even once during his prime ministership? अपने प्रधानमंत्रित्व काल में कौन सा नेता एक बार भी संसद में उपस्थित नहीं हुआ? And correct option is option A Chaudhary Charan Singh. दोस्तों चौधरी चरण सिंह के पास बिल्कुल भी समय नहीं था कि वो पार्लियामेंट में एक दिन के लिए भी उपस्थित रहे। शायद इनके पास कोई दूसरा ज़्यादा महत्वपूर्ण काम रहा होगा। चलिए हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
The restructuring of the federal cabinet was based on whose formulation? संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किसके प्रतिपादन पर आधारित था? Correct answer is option A Gopal Swami Ayyangar. दोस्तों याद रखिए, गोपाल स्वामी अयंगर जो है, जब देश आज़ाद हुआ और फर्स्ट टाइम जब हमारे प्रधानमंत्री बने पंडित जवाहरलाल नेहरू, तो ये उनके कैबिनेट मिनिस्टर थे गोपाल स्वामी अयंगर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who is the solicitor general? Solicitor general कौन होता है? Correct answer is option A subordinate to the attorney general. देखिए दोस्तों, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 76 में बताया गया है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में। हमारे देश में होता है एक अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। ये क्या काम करता है? ये भारत सरकार को लीगल एडवाइस देता है और किसी भी कोर्ट में ये भारत सरकार की तरफ से जो है केस लड़ता है। अब ये जो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की बात कही गई आर्टिकल 76 में, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को असिस्ट करता है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया। लेकिन सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया की बात हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के किसी आर्टिकल में नहीं की गई है, लेकिन ये अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को क्या करता है? असिस्ट करता है। ये बोल सकते हैं कि ये इनका सबॉर्डिनेट होता है। क्लियर है? और दोनों का काम क्या है? लीगल एडवाइस देना। एक प्रकार से बोल सकते हो ये सरकार के वकील होते हैं, सरकारी वकील नहीं है, सरकार के वकील हैं, सरकार का केस लड़ते हैं। इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, subordinate to the attorney general of India. Next question देखते हैं हम। Who was the first controller and auditor general of India? Bharat Bharat के प्रथम नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन थे? Correct option is option A V Narahari Rao. इनका अगर हम टेन्योर की बात करें तो वो है 1948 से लेकर 1954। ये फर्स्ट कैग ऑफ इंडिया रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who advises the state government on legal matters? And correct option is option A, Advocate General. Advocate General के बारे में हमें कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 165 में बताया गया है। देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए होता है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, वैसे ही स्टेट गवर्नमेंट के लिए जो लीगल एडवाइस देता है वो होता है advocate general of the state. अगर वो छत्तीसगढ़ का एडवोकेट जनरल है तो advocate general of the Chhattisgarh, advocate general of MP, तो इस तरीके से है। लीगल एडवाइस देगा एडवोकेट जनरल, ठीक वैसे ही जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट को लीगल एडवाइस देता है अटॉर्नी जनरल। क्लियर है? और एडवोकेट जनरल के बारे में आर्टिकल 165 में बताया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।
Who is present in the meetings of Public Accounts Committee of Parliament? संसद की लोक सेवा समिति की बैठकों में कौन उपस्थित रहता है? Correct answer is option A, controller and auditor general of India. दोस्तों अब हम इस controller and auditor general of India को ही समझ लेते हैं कि ये क्या होता है। ये काफ़ी बार आ चुका है, इसको हम यहाँ पर समझते हैं। देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पर दो तरह की गवर्नमेंट है, एक तो है अपने पास यूनियन और दूसरा है अपने पास स्टेट्स। अब इनके अपने खर्चे होते हैं, एक्सपेंडिचर होगा, ये उसकी ऑडिटिंग का काम करता है कि यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट का जो भी एक्सपेंडिचर रहा है उसकी ऑडिटिंग का काम करता है कैग। और ऑडिटिंग करने के बाद जो यूनियन से रिलेटेड एक्सपेंडिचर की जो रिपोर्ट होती है उसको वो देता है प्रेसिडेंट को, और स्टेट से रिलेटेड रिपोर्ट वो देता है गवर्नर को। प्रेसिडेंट उस रिपोर्ट को भेज देता है संसद में और गवर्नर उस रिपोर्ट को भेज देता है स्टेट लेजिस्लेचर में। क्लियर है? तो कैग क्या काम करता है? ऑडिटिंग का। किसकी ऑडिटिंग? एक्सपेंडिचर्स। किसके एक्सपेंडिचर्स? यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट बोथ। क्लियर है? रिपोर्टिंग किसके आ, किसके पास भेजता है? यूनियन का भेजेगा प्रेसिडेंट के पास और स्टेट का भेजता है गवर्नर के पास। फिर उस रिपोर्ट को प्रेसिडेंट भेज देगा पार्लियामेंट में और गवर्नर भेज देगा स्टेट लेजिस्लेचर में। तो ये काम होता है कैग का। ये पूरा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डिटेल में समझाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Who is the guide of controller and auditor general of India? Bharat का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक किसका मार्गदर्शक होता है? Correct option is option A, public accounts committee. अब ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का क्या काम होता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या फिर बोल सकते हैं यूनियन का जो भी रेवेन्यू होता है या जो भी उसका एक्सपेंडिचर होता है, ये उसको जो है एग्जामिन करने का काम करता है पब्लिक अकाउंट कमेटी, और इस पब्लिक अकाउंट कमेटी को गाइड करता है कैग। तो आपको समझ में आ रहा होगा इनका काम बहुत ही मिलता जुलता है। तो इस पब्लिक अकाउंट कमेटी को गाइड करने का काम करेगा कैग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Who financially scrutinize all the expenses of the state and central governments? राज्य एवं केंद्र सरकारों के सभी खर्चों की वित्तीय जांच कौन करता है? And correct option is option A, controller and auditor general. अब दोस्तों मैंने इस कैग के बारे में आपको बहुत ही डिटेल में बता दिया है, अब आपको समझ में आ ही गया होगा इस इसका इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए ही होगा, इसके अलावा कुछ और तो हो ही नहीं सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फिर। The restructuring of the Consolidated Fund of India was based on whose report?
भारत की संचित निधि परल का पुनर्गठन किसके प्रतिवेदन पर आधारित था? Correct answer is option D Gopal Swami Ayyangar. दोस्तों ये कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया क्या होता है, एग्जाम्पल से समझते हैं, अच्छे से समझ में आएगा। आपका अपना कोई अकाउंट होगा, आपके पास जो भी इनकम आती होगी आप उसको अपने अकाउंट में डालते होंगे और जब आपको खर्च करने की ज़रूरत पड़ती होगी आप वहीं से पैसा निकालकर खर्च करते होंगे। ठीक वैसे ही यूनियन का ये मान के चलो अकाउंट होता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। ठीक है, जो भी रेवेन्यू मिलता है वो जाता है कंसोलिडेटेड फंड में। भारत सरकार जो है वो अगर किसी को उधार देता है, किसी और देश को उधार दिया, उससे जो इंटरेस्ट मिलता है वो भी जाता है यहीं। और जो भी एक्सपेंडिचर्स होते हैं, जितने भी खर्चे होते हैं, पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो वो पैसा निकालता भी है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से। क्लियर है? तो इसको रीस्ट्रक्चर किया था गोपाल स्वामी अयंगर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। According to Article 82 of the Constitution, the seats of the Lok Sabha are allocated among the state based on which year census? संविधान के अनुच्छेद बयासी के अनुसार लोकसभा की सीटों का राज्यों के मध्य आवंटन किस वर्ष की जनगणना के आधार पर किया गया है? Correct answer is option C 1971 के सेंसस पर। देखिए दोस्तों, सीटों का जो बंटवारा होता है ना वो पॉपुलेशन पर बेस्ड होता है कि आखिर कितना पॉपुलेशन को रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंट करेंगे। तो अब पॉपुलेशन के लिए किसी ना किसी सेंसस की ज़रूरत तो पड़ेगी ना। तो 1971 का सेंसस को बेस मानकर ये लोकसभा की सीट को डिवाइड किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Which article comes under the unitary power of Rajya Sabha? Rajya Sabha की एकांतिक शक्ति के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद आता है? And correct answer is option A article 249। इस क्वेश्चन को समझिए अच्छे से। देखिए हमारे पास टोटल कितने शेड्यूल्स हैं? 12 शेड्यूल्स हैं। अब आपको समझना है सेवन्थ नंबर के शेड्यूल्स को। इसमें तीन लिस्ट दी गई है, एक है यूनियन लिस्ट, दूसरा है स्टेट लिस्ट और तीसरा है कॉन्करेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट में जितने भी सब्जेक्ट दिए गए हैं उस पर लॉ बनाएगा पार्लियामेंट। स्टेट लिस्ट में जितने भी सब्जेक्ट दिए गए हैं उस पर लॉ बनाएगा स्टेट का लेजिस्लेचर। और कंकरेंट लिस्ट में जो सब्जेक्ट दिए गए हैं उस पर लॉ बनाएगा पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर दोनों। अब आपको इतना समझ में आ गया है कि पावर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है, सब्जेक्ट को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है कि कौन किस पर लॉ बनाएगा। अब ये जो आर्टिकल 249 है ये पावर देता है राज्यसभा को कि अगर वो एक रिजोल्यूशन पास कर दे तो स्टेट लेजिस्लेचर में जो सब्जेक्ट दिए हैं ना उस पर भी लॉ बना सकता है पार्लियामेंट। क्लियर है? तो राज्यसभा के पास ये पावर है, अगर वहाँ एक रिजोल्यूशन पास हो जाए तो स्टेट लिस्ट में जो सब्जेक्ट दिया गया है, स्टेट लिस्ट में दिए गए सब्जेक्ट पर लॉ बना सकता है कौन? पार्लियामेंट।
मतलब पावर जो है वो स्टेट से किसके पास आ गया है? पार्लियामेंट के पास आ चुका है। स्टेट लेजिस्लेचर से पार्लियामेंट के पास पावर आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। What are the types of provisions in fourth schedule of the constitution? संविधान की चौथी अनुसूची किस प्रकार के प्रावधान से संबंधित है? And correct answer is option A, related to allocations of seats in Rajya Sabha. देखिए दोस्तों, हमारे पास जो फोर्थ शेड्यूल है उसमें ये बताया गया है कि कौन से स्टेट के पास राज्यसभा की कितनी कितनी सीट्स हैं। अगर आपको देखना है कि कौन से राज्य को कितनी कितनी सीट्स दी गई है राज्यसभा की, आप फोर्थ शेड्यूल में जाइए और देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। Which one provision defines the privileges and immunities of members of parliament under the Indian Constitution? भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार तथा उन्मुक्तियों को कौन सा एक प्रावधान निर्धारित करता है? Correct option is option A, article 105। अब मैं आपको बताऊं कि एमपी के पास, एमपीज के पास क्या-क्या पावर होती है। दोस्तों, पार्लियामेंट के जो मेंबर्स होते हैं, एमपीज होते हैं, उनके पास होता है फ्रीडम ऑफ स्पीच, उनके पास बोलने की आज़ादी होती है और वो पार्लियामेंट में जो कुछ भी बोलते हैं उनके खिलाफ किसी भी कोर्ट में केस फाइल नहीं किया जा सकता। अब दूसरा देखते हैं विटनेस। अगर कोर्ट उनको समन करे कि आइए विटनेस के लिए कोर्ट पहुंचिए और उस टाइम पे अगर सेशन चल रहा हो तो वो मना कर सकते हैं कि अभी जो है मैं सेशन में हूँ, मैं विटनेस के लिए नहीं आ सकता। अब देखिए, अगर सिविल केस है उनके ऊपर और अगर सेशन चल रहा हो, मतलब पार्लियामेंट अगर सेशन में हो तो उनको अरेस्ट भी नहीं किया जा सकता। लेकिन याद रखिए सिर्फ सिविल केसेस में, क्रिमिनल केस में ये इम्यूनिटी नहीं दी गई है। तो ये जो होते हैं एमपीज के कुछ स्पेशल प्रिविलेज हैं, कुछ इम्यूनिटीज हैं। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which article of the Indian Constitution empowers the Parliament to make laws to enforce international agreement? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को लागू करने के लिए विधि निर्माण की शक्ति प्रदान करता है? Correct answer is option A, article 253। देखिए दोस्तों, जहां पर भी बात आती है ना इंटर, इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स या ट्रीटी की, तो उससे रिलेटेड अगर कोई भी लॉ बनाना है तो उसकी अथॉरिटी होती है पार्लियामेंट के पास, भले ही वो सब्जेक्ट स्टेट लिस्ट में क्यों ना हो, भले ही वो सब्जेक्ट जो है उस, आ, उस पर लॉ बनाने की अथॉरिटी स्टेट लेजिस्लेचर के पास क्यों ना हो, जब भी बात आएगी इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स की, उस पर लॉ बनाने का सारा पावर चला जाता है पार्लियामेंट के पास। एग्जाम्पल से समझें, मान के चलते हैं टेस्ला जो है अपना एक कंपनी बिहार में स्टेब्लिश करना चाहता है। अब जो लैंड होता है वो स्टेट लिस्ट का मैटर है।
अब इस इंटरनेशनल एग्रीमेंट में अगर लैंड से रिलेटेड भी कोई लॉ बनाना है तो अब वो पावर चला जाएगा पार्लियामेंट के बाद पास। क्यों? क्योंकि यहाँ पर टॉपिक है इंटरनेशनल एग्रीमेंट। इंटरनेशनल एग्रीमेंट जहाँ ये हो सारा पावर चला जाता है यूनियन गवर्नमेंट के पास, पार्लियामेंट के पास। वहाँ पर स्टेट की पावर खत्म हो जाती है, स्टेट लेजिस्लेचर का पावर भी खत्म हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। The state-wise allocation of seats in the Lok Sabha is based on the census 1971. Till which year this determination will be remain the same? Lok Sabha में राज्यवार सीटों का आवंटन सन 1971 की जनगणना पर आधारित है। यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? And correct option is option A by 2026, 2026। दोस्तों ये जो सीटों का बंटवारा किया गया है पॉपुलेशन को बेस मानकर, वो 1971 के सेंसर, सेंसस पर बेस्ड है। ये 2026 तक के लिए फिक्स कर दिया गया है कि 2026 तक तो हम यही पॉपुलेशन, यही 1971 के जनगणना को मानेंगे और इसी बेस पर हम सीटों का बंटवारा करेंगे। ये 2026 तक के लिए फिक्स कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Which state has the highest number of seats reserved for scheduled tribes in Lok Sabha? किस राज्य में लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए सर्वाधिक सीटें आरक्षित हैं? Correct answer is option A Madhya Pradesh. अब एक बार हम देख लेते हैं कि कौन से राज्य में लोकसभा के लिए कितनी सीट एसटीज के लिए आरक्षित हैं। देखिए एमपीज में लोकसभा की कुल 29 सीट्स हैं, जिसमें से 6 सीट्स जो हैं वो एसटी के लिए रिजर्व हैं। झारखंड की बात करें तो 14 में 5 सीट्स एसटी के लिए है, उड़ीसा में 21 में 5 सीट्स और छत्तीसगढ़ में 11 सीट्स में से 4 सीट्स जो हैं वो एसटी के लिए रिजर्व हैं। ये लोकसभा की सीट्स हैं और ये जो है नंबर ऑफ सीट्स जो रिजर्व हैं एसटी के लिए वो नंबर्स हैं और ये स्टेट है। क्लियर है? तो सबसे ज़्यादा सीट रिजर्व किसके लिए है? एमपी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who nominates two Anglo Indian members to the Lok Sabha? Lok Sabha के दो आंग्ल भारतीय सदस्य कौन मनोनीत करता है? Correct option is option A president. दोस्तों ये मनोनीत करता था कर लीजिए, क्योंकि अब ये जो दो आंग्ल भारतीय ना एंग्लो इंडियन, उनको नॉमिनेट करने का सिस्टम खत्म कर दिया नरेंद्र मोदी की सरकार ने। पहले किया जाता था, दो एंग्लो इंडियन को प्रेसिडेंट जो है वो नॉमिनेट करते थे, अब उनको हटा दिया गया है। इसलिए अब लोकसभा की सीट जो पहले 552 थी मैक्सिमम, अब वो 550 हो चुकी है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which state of India has the highest number of representatives of Lok Sabha and Rajya Sabha? Lok Sabha व राज्यसभा के सर्वाधिक प्रतिनिधि भारत के किस राज्य से आते हैं?
Correct answer is option A from Uttar Pradesh. Lok Sabha से कितने सीट्स हैं यूपी के लिए? लोकसभा में है 80 सीट और राज्यसभा में है इकतीस, थर्टी वन सीट। क्यों ऐसा है? देखिए दोस्तों, सीटों का बंटवारा पॉपुलेशन पर बेस्ड होता है और सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड स्टेट उत्तर प्रदेश है, इसलिए सबसे ज़्यादा लोकसभा और राज्यसभा की सीट्स भी उत्तर प्रदेश में है। उसके बाद जिसका भी पॉपुलेशन ज़्यादा होगा वो नंबर ऑफ सीट्स लेगा। क्लियर है? बहुत ही सिंपल है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फिर। Which state has highest number of seats in the Lok Sabha after Uttar Pradesh? Uttar Pradesh के पश्चात लोकसभा में सर्वाधिक सीटें किस राज्य में हैं? और करेक्ट आंसर कितना है? ऑप, आ, कौन सा है? Option A Maharashtra. UP में कितनी सीट्स थी लोकसभा की? 80। महाराष्ट्र में कितनी है? 48, 48। क्यों? यूपी के बाद पॉपुलेशन महाराष्ट्र की ज़्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which is the largest Lok Sabha constituency in Uttar Pradesh in terms of number of voters after delimitation? परिसीमन के पश्चात उत्तर प्रदेश में मतदाताओं की संख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र कौन सा है? Correct answer is option A Unnao. दोस्तों ये उन्नाव जो है यहाँ पर सबसे ज़्यादा मतदाताओं की संख्या है लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी को अगर देखें तो उन्नाव में है। Next question, in which year was the first general election to the Lok Sabha held? Lok Sabha का पहला आम चुनाव किस वर्ष हुआ था? And correct answer is option A between twenty fifth October 1951 to twenty first February 1952। इस टाइम जो है, इस टाइम पीरियड में लोकसभा का फर्स्ट जनरल इलेक्शन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही स्टैटिक क्वेश्चन था, इसमें कुछ एक्सप्लेन नहीं करना था। The seats allotted to Bihar, कितनी seats? 40। In Lok Sabha are equal to the sum of seats allotted to which two states? Lok Sabha में बिहार को आवंटित सीटें किन दो राज्यों को आवंटित सीटों के योग के बराबर है? And the correct answer is option A Chhattisgarh and Madhya Pradesh. कितनी सीट्स है छत्तीसगढ़ और लोकसभा में, मध्य प्रदेश में? देखिए एक छत्तीसगढ़ ले लेते हैं और यहाँ पर मध्य प्रदेश ले लेते हैं। छत्तीसगढ़ में टोटल लोकसभा की सीट है 11 और मध्य प्रदेश में 29। अगर आप इसको ऐड करोगे तो आएगा 40 और ये 40 जो है अकेले बिहार की लोकसभा की सीट्स के बराबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। How long is the term of member of Rajya Sabha? Rajya Sabha के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? Correct option is option A 6 year. देखिए दोस्तों, जो राज्यसभा होती है ना, राज्यसभा का कोई भी कार्यकाल नहीं होता है, लेकिन राज्यसभा के जो मेंबर होते हैं उनका कार्यकाल होता है, उनका टर्म ऑफ ऑफिस होता है, वो होता है 6 ईयर का।
लोकसभा की बात करें तो लोकसभा का खुद का कार्यकाल होता है कितना, पाँच साल का, और लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल भी पाँच साल का ही होता है। तो राज्यसभा जो है भैया वो अमर है, ठीक है, इसका कोई टेन, टेन्योर नहीं है, इसका कोई टर्म ऑफ ऑफिस नहीं है। मेंबर्स का है सिक्स ईयर। लोकसभा, लोकसभा का टर्म ऑफ ऑफिस है फाइव ईयर और लोकसभा के मेंबर का भी जो टर्म ऑफ ऑफिस है, जो टेन्योर है वो है फाइव ईयर। क्लियर है? तो यहाँ पर देखिए सदस्यों का पूछ रहे हैं, मेंबर्स का पूछ रहे हैं, तो वो हो जाएगा सिक्स ईयर। राज्यसभा का पूछता तो भैया वो अनंत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। When does the speaker of Lok Sabha exercise his decisive vote? Lok Sabha अध्यक्ष जिसको स्पीकर कहते हैं अपने निर्णायक मत का प्रयोग कब करता है? Correct answer is option A, in case of equal votes for and against a bill. देखिए लोकसभा का जो स्पीकर है ना वो जनरली वोट में पार्टिसिपेट नहीं करता। अब कोई भी बिल इंट्रोड्यूस हुआ, उस पर वोटिंग हुई, अब 50% लोग जो हैं वो बिल के लिए वोट किए और 50% जो है वो बिल के अगेंस्ट वोट किए, तो कोई एक ऐसा इंसान तो चाहिए, तो वो इंसान होता है लोकसभा का स्पीकर, उसका जो वोट होता है वो निर्णायक होता है। क्लियर है? इसलिए ऑप्शन फर्स्ट, ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who was the first speaker of Lok Sabha? Lok Sabha के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? Correct answer is option A, G V Mavalankar. इनका टेन्योर देख लेते हैं हम, फिफ्टींथ मई 1952 से लेकर ट्वेंटी सेवेंथ फैब 1956 तक ये लोकसभा के स्पीकर थे। कौन? G V Mavalankar. Next question, what is the tenure of estimate committee? प्राकलन समिति का कार्यकाल कितना होता है? Correct answer is option A, one year. दोस्तों ये एस्टिमेट कमेटी क्या होती है और इसमें कौन होते हैं, मेंबर्स कौन होते हैं? देखिए एस्टिमेट कमेटी के जो मेंबर्स होते हैं ना वो एक्चुअली में लोकसभा के सदस्य होते हैं। टोटल मेंबर थर्टी होते हैं और थर्टी के थर्टी लोकसभा से आते हैं, राज्यसभा से कोई नहीं आता एस्टिमेट कमेटी में। और एस्टिमेट कमेटी का काम क्या होता है? देखिए पार्लियामेंट में बजट पेश किया जाता है कि इस साल अपन का कितना रेवेन्यू आएगा और कितना एक्सपेंडिचर होगा, तो वो जो रिपोर्ट पेश किया गया ना उसको ये एस्टिमेट करता है कि एग्जामिन करता है कि रिपोर्ट कितना सही है, तो उसको एग्जामिन करने का काम करती है एस्टिमेट कमेटी। और इसका टर्म ऑफ ऑफिस एक साल का होता है, फिर नेक्स्ट ईयर बजट पेश जब होता है तो फिर नई एस्टिमेट कमेटी बना ली जाती है, फिर से लोकसभा के तीस मेंबर्स उस एस्टिमेट कमेटी के मेंबर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।
Member of Rajya Sabha are elected by, Rajya Sabha के सदस्य किसके द्वारा चुने जाते हैं? Correct answer is option A by state legislative assembly. जो राज्य की विधानसभा होती है ना, उनके सदस्य जो हैं वो चुनाव में भाग लेते हैं। इसलिए बोला जाता है कि जिसके पास, जिस भी राज्य में, जिस भी पार्टी के पास विधानसभा में बहुमत है, उसका दबदबा होगा राज्यसभा में। Next question, how many members are there in the committee of privilege from both the houses? विशेषाधिकार समिति में दोनों सदनों से कुल कितने सदस्य होते हैं? Correct answer is option A 25, 15 from Lok Sabha and 10 from Rajya Sabha. देखिए दोस्तों, ये जो कमेटी ऑफ प्रिविलेज है ये क्या करती है, जो एमपीज को पावर दिया गया है, कहीं उस पावर का वायलेशन तो नहीं हुआ है या कहीं उस पावर का मिसयूज तो नहीं हुआ है, ये एग्जामिन करने का काम करता है कमेटी ऑफ प्रिविलेज। और इसमें टोटल मेंबर कितने होते हैं? 25, 15 लोकसभा से और 10 राज्यसभा से। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। How many persons are nominated by president to the Rajya Sabha? राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने व्यक्ति मनोनीत किए जाते हैं? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन ए 12। इसकी बात बताई गई है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 80 के क्लॉज 2 में। ध्यान में रखिए ये कौन-कौन से एरिया से आते हैं, literature, science, arts, social service. अगर उन्होंने इस विषयों पर कोई बहुत ही महत्वपूर्ण काम किया है तब राष्ट्रपति उनको मनोनीत करता है राज्यसभा के सदस्य के रूप में। टोटल कितने मेंबर आते हैं? 12। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who was the first actress to be nominated to the Rajya Sabha? Rajya Sabha के लिए नामांकित होने वाली प्रथम अभिनेत्री कौन थी? Correct answer is option A Nargis Dutt. दोस्तों आप नरगिस दत्त को जानते भी होंगे ना, संजय दत्त की माता श्री हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Who was the first women speaker of Lok Sabha? Lok Sabha की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? Correct answer is option A Meira Kumar. अगर हम इनके टेन्योर की बात करें तो वो रहा है 2009 से लेकर 2014 तक और ये फिफ्टींथ लोकसभा स्पीकर रही है। कौन? मीरा कुमार। ये फर्स्ट वुमेन स्पीकर है कहाँ की? लोकसभा की। Next question, who was the first Lok Sabha speaker against whom a no confidence motion was moved in the Lok Sabha? वे प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया? Correct answer is option A G V Mavalankar. इनके खिलाफ ही लोकसभा में जो है नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया गया था। किनके खिलाफ? जीवी मावलंकर के खिलाफ। Next question, Under whose control is the secretariat of Lok Sabha? Lok Sabha का सचिवालय किसके नियंत्रण में होता है? Correct answer is option A, speaker of Lok Sabha. देखिए दोस्तों, पार्लियामेंट में लोकसभा है, राज्यसभा है, दोनों हाउस का अपना सेक्रेटेरिएट है। तो लोकसभा का जो सेक्रेटेरिएट है उसको कौन कंट्रोल करेगा? लोकसभा का स्पीकर। और अगर हम चीफ सेक्रेटरी की बात करें, अभी करेंटली लोकसभा सचिवालय के मुख्य सचिव की अगर हम बात करें तो वो है उत्पल कुमार सिंह। उत्पल कुमार सिंह अभी मुख्य सचिव हैं लोकसभा सचिवालय के। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who is supreme in the Indian political system? भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कौन सर्वोच्च होता है? Correct answer is option A, the constitution. देखिए दोस्तों, पॉलिटिकल सिस्टम में सबसे ऊपर है देश का संविधान, लेकिन देश के संविधान से भी ऊपर होता है इस देश की जनता। अगर यहाँ पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑप्शन तो है, कहीं पर अगर पब्लिक होता ना तो हम पब्लिक चूज करते, क्योंकि पब्लिक नहीं, इस देश की जनता ने ही कॉन्स्टिट्यूशन को एम्पावर किया है, पावरफुल बनाया है, ठीक है। इसलिए देश का संविधान सबसे ऊपर है, लेकिन उससे भी ऊपर होती है देश की जनता, मतलब हम खुद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which expenditure is not weighted on consolidated fund of India? Bharat की संचित निधि पर कौन सा व्यय भारित नहीं होता? And correct answer is option C, attorney general of India salary. दोस्तों, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया जो होता है ना, उसको सैलरी दी ही नहीं जाती है, उनको दिया जाता है रिम्यूनरेशन, पारिश्रमिक। पर केस के हिसाब से इनको पैसे दिए जाते हैं, ना कोई सैलरी की व्यवस्था है और ना ही कोई पेंशन की व्यवस्था है। तो कंसोलिडेटेड फंड से पैसा जो है वो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के लिए तो नहीं जाता, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा attorney general of India. Next question देखते हैं। Money bill is introduced in which house of the parliament? धन विधेयक संसद के किस सदन में पुनर्स्थापित किया जाता है? Correct answer is option A, only in Lok Sabha. ध्यान में रखिए, जो मनी बिल होती है ना वो सिर्फ लोकसभा में ही इंट्रोड्यूस किया जाता है, सिर्फ मिनिस्टर ही इंट्रोड्यूस करते हैं और वो भी प्रेसिडेंट के प्रायर रिकमेंडेशन से। Next question, money bill can be introduced in which house of the state legislature? धन विधेयक राज्य विधानमंडल के किस सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है? Correct answer is option A, in the legislative assembly. देखिए दोस्तों, जो स्टेट लेजिस्लेचर होता है ना, राज्य की विधायिका, वो भी बाई कैमरल होती है, मतलब वहाँ भी दो हाउस होते हैं, एक होता है लेजिस्लेटिव असेंबली और दूसरा होता है लेजिस्लेटिव काउंसिल। लेजिस्लेटिव काउंसिल सभी स्टेट में नहीं है, सिर्फ छह स्टेट में है। अब ये आप मुझे कमेंट में बताइए कि कौन-कौन से स्टेट में लेजिस्लेटिव काउंसिल है। क्लियर है? अब जो मनी बिल इंट्रोड्यूस किया जाता है वो सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली में किया जाता है, लेजिस्लेटिव काउंसिल में नहीं। अभी हम बात कर रहे हैं स्टेट लेजिस्लेचर कर। अगर हम पार्लियामेंट की बात करते तो वो सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जाता है, राज्यसभा में नहीं। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।
Budget is prepared by which department? Budget की रूपरेखा किस विभाग के द्वारा तैयार की जाती है? Correct answer is option A, department of economic affairs. और अगर हम मिनिस्ट्री की बात करें तो ministry of finance. Next question, in which fund is revenue received by the federal government from taxes and other receipts incurred in the discharge of government functions deposit? करों और सरकारी कामकाजों के निर्वाह में हुई अन्य प्राप्तियों से संघीय सरकार को प्राप्त होने वाला राजस्व किस निधि में जमा होता है? Correct answer is option A, in consolidated fund of India. दोस्तों ये जो इतना भयंकर सा क्वेश्चन दिख रहा है, इसका सिंपल सा मतलब है कि भारत सरकार को जो भी रेवेन्यू मिलती है, जो भी टैक्स मिलता है या वो जो उधार देता है उससे जो इंटरेस्ट मिलता है वो कहाँ जमा होता है, तो वो सारी चीज़ें जमा होती है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में। क्लियर है? सिंपल सा क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। When is the economic survey presented in the parliament every year? आर्थिक सर्वेक्षण प्रतिवर्ष संसद में कब प्रस्तुत किया जाता है? Correct answer is option C, before the presentation of the upcoming year's budget. दोस्तों इस साल बजट कब पेश किया गया है? फर्स्ट ऑफ फरवरी 2023 को। और जो इकोनॉमिक सर्वे है वो कब प्रेजेंट किया गया? थर्टी फर्स्ट जनवरी 2023 को। मतलब इकोनॉमिक सर्वे जो है वो बजट के ठीक एक दिन पहले जो है वो प्रेजेंट किया जाता है पार्लियामेंट में every year. Next question, who decides whether a bill is a money bill और नॉट? कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? And correct answer is option A, speaker of Lok Sabha. दोस्तों बिल्स जो होते हैं ना वो कई टाइप के होते हैं। फिलहाल तो हम यहाँ पर चार तरह के बिल्स देख लेते हैं। एक है ऑर्डिनरी बिल, दूसरा है फाइनेंस बिल, तीसरा है मनी बिल और चौथा है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल। ये दो जो बिल है ना, फाइनेंस और मनी, इसी को डिसाइड करना पड़ता है कि बिल फाइनेंस बिल है या मनी बिल है। तो ये डिसाइड करने का काम करता है लोकसभा का स्पीकर। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। The estimate committee is constitute from the members of which house of the parliament? प्राकलन समिति संसद के किस सदन के सदस्यों से गठित की जाती है? And correct answer is option A, members of Lok Sabha. Members of Lok Sabha से मिलकर बनी होती है एस्टिमेट कमेटी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Any legal bill can be introduced in which house of the parliament? कोई भी विधेयक कानूनी विधेयक संसद के किस सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है? Correct answer is option A, in any house of parliament.
दोस्तों ऑर्डिनरी बिल को लोकसभा या राज्यसभा कहीं पर भी इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, लेकिन मनी बिल को सिर्फ लोकसभा में ही इंट्रोड्यूस किया जाएगा। Next question, what should be the maximum gap between two session of the parliament? संसद के दो सत्रों के मध्य अधिकाधिक अंतराल कितना होना चाहिए? And correct answer is option A six month. दोस्तों अगर जनरली देखा जाए, यूजली जो है पार्लियामेंट में तीन सेशन होते हैं। कौन कौन से? बजट सेशन, मानसून और विंटर। बजट जो है वो फेब से मई तक, मानसून जुलाई से लेकर सितंबर और विंटर जो है वो नवंबर से लेकर मिड दिसंबर। तो जनरली जो है वो तीन सेशन तो होता है पार्लियामेंट का, लेकिन फिर भी अगर नहीं पॉसिबल है तीन तो कम से कम दो तो होना चाहिए। और दो के बीच जो मिनिमम गैप जो होता है हम उसकी बात नहीं करेंगे, जो मैक्सिमम गैप है वो ज़्यादा से ज़्यादा छः मंथ का ही हो सकता है। क्लियर है? तो टोटल तीन सेशन होते हैं, बजट, मानसून और विंटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। How can the president spend the contingency fund? आकस्मिक निधि को राष्ट्रपति कैसे व्यय कर सकता है? Correct answer is option C, without parliamentary approval. दोस्तों ध्यान में रखिए, दो तरह के फंड हैं, एक है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया और दूसरा है contingency fund of India. Clear है? ये जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है ये पार्लियामेंट के अंडर में आता है और ये जो कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया है ये प्रेसिडेंट के अंडर में आता है। तो जब कंटिजेंसी फंड से पैसा निकालना हो तो पार्लियामेंट के अप्रूवल की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा अगर निकालना हो तो फिर पार्लियामेंट का इंटरफेयर जो है वो सबसे ज़्यादा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। In which reading in the general debate on the bill held in Lok Sabha? Lok Sabha में विधेयक पर आम बहस किस वाचन में होता है? Correct answer is option B, in the second reading. दोस्तों एक बिल को एक्ट में बदलने के लिए बहुत सारे स्टेज होते हैं, लगभग चार स्टेज होते हैं, तो उसमें जो सेकेंड रीडिंग होती है उसमें बहस होती है। Next question, the deduction proposal is known by what another name? कटौती प्रस्ताव को और किस अन्य नाम से जाना जाता है? And correct option is option A, closing proposal. Next question, if a money bill is passed by the Lok Sabha, the Rajya Sabha can withhold it for maximum period. यदि कोई धन विधेयक लोकसभा द्वारा स्वीकृत कर दिया गया है तो राज्यसभा इसे अधिक से अधिक कितनी अवधि तक रोक सकता है? और इसका सही आंसर है option A, up to 14 days. देखिए दोस्तों, अगर ऑर्डिनरी बिल है ना तो राज्यसभा उसको मैक्सिमम सिक्स मंथ तक भी होल्ड करके रख सकता है, लेकिन अगर बात आती है मनी बिल की तो राज्यसभा उसको ज़्यादा से ज़्यादा चौदह दिन तक अपने पास रख सकता है, उसके बाद उसको लौटाना ही पड़ेगा।
एक्चुअली मनी बिल का जब बात आता है तो राज्यसभा की पावर बहुत कम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who presides over the joint session of Lok Sabha and Rajya Sabha? Lok Sabha तथा राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? Correct answer is option A, speaker of Lok Sabha. दोस्तों इसको हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 108 में बताया गया है। होता यह है, जब भी कोई बिल लोकसभा या राज्यसभा में आता है तो अगर वो किसी एक हाउस से पास हो गया और दूसरे हाउस से पास नहीं हो पाया तो लोकसभा और राज्यसभा की एक जॉइंट मीटिंग बुलाई जाती है और इस मीटिंग को समन कौन करता है? समन करने का काम करता है प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट मीटिंग को बुलाता है, लेकिन उसको प्रिसाइड कौन करता है? लोकसभा का स्पीकर, ये प्रिसाइड करता है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which committee of parliament does the Rajya Sabha not represent? संसद की किस समिति में राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं होता है? Correct option is option A, in the estimate committee. Estimate committee में राज्यसभा के मेंबर्स नहीं होते हैं। Next question, can parliament make any law to apply international treaties to any part of India और to the whole part of India? अंतर्राष्ट्रीय संधियों को भारत के किसी भाग अथवा संपूर्ण भारत में लागू करने के लिए संसद कोई भी कानून बना सकती है। Correct answer is option A, without the consent of any state. मैंने पहले ही कहा है, जब भी बात इंटरनेशनल ट्रीटी, इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स की आती है तो पावर पूरा का पूरा यूनियन गवर्नमेंट के पास होता है, पार्लियामेंट के पास होता है, स्टेट के कंसेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Through whom does the Indian Parliament control the administration? भारतीय संसद किसके माध्यम से प्रशासन पर नियंत्रण रखती है? Correct answer is option A, through parliamentary committees. दोस्तों ये जो पार्लियामेंट्री कमिटीज़ होती है ना, यही पार्लियामेंट को कंट्रोल करती है। पार्लियामेंट में जितनी भी रिपोर्ट्स आ रही है सबको एग्जामिन करने का काम जो है वो पार्लियामेंट्री कमेटी करती है। वैसे टोटल 24 पार्लियामेंट्री कमिटीज़ हैं, जिसमें से 16 जो हैं वो लोकसभा के अंडर में हैं और 8 जो हैं वो राज्यसभा के कंट्रोल में हैं। और लार्जेस्ट अगर हम पार्लियामेंट्री कमेटी की बात करें तो वो है एस्टिमेट कमेटी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Which motion is put forward by the government to prove its majority in Lok Sabha? सरकार द्वारा लोकसभा में अपना बहुमत सिद्ध करने के लिए कौन सा प्रस्ताव रखा जाता है? And correct answer is option A, confidence motion, अविश्वास प्रस्ताव। दोस्तों ये प्रस्ताव जो है वो लोकसभा में अपनी मेजॉरिटी को प्रूफ करने के लिए लाया जाता है। Next question, the first joint sitting of the two houses of the Indian Parliament was hold, held on which bill? भारतीय संसद के दोनों सदनों की प्रथम संयुक्त बैठक किस विधेयक पर हुई थी? Correct answer is option A, on the dowry abolition bill. कब आया था ये देख लेते हैं।
ये आया था 1961 में। दोस्तों अब तक तीन जॉइंट सिटिंग बुलाई गई है, उसको भी हम देख लेते हैं। फर्स्ट बिल तो यही हो गया, ये डावरी अबॉलिशन बिल, ये पंडित जवाहरलाल नेहरू जब प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर थे तब बुलाया गया था 1961 में। पंडित जवाहरलाल नेहरू प्राइम मिनिस्टर थे तब बुलाया गया था। सेकंड बुलाया गया, सेकंड जॉइंट सिटिंग हुआ था बैंकिंग सर्विस कमीशन बिल 1978 और थर्ड जो है जॉइंट सिटिंग बुलाया गया प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म बिल 2002 और इस टाइम पर कौन थे प्राइम मिनिस्टर? अटल बिहारी वाजपेयी जी। तो ये तीन बार जो है वो जॉइंट सिटिंग बुलाया गया है, मतलब लोकसभा और राज्यसभा को सेंट्रल हॉल में बुलाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। To whom does the public account committee submit its report? लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट किसे प्रस्तुत करती है? And the correct answer is option A, to the speaker of Lok Sabha. ये जो पब्लिक अकाउंट कमेटी है जिसको हम पहले देख चुके हैं, ये अपनी रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत करती है लोकसभा के स्पीकर को। Next question, who appoints the chairman of public accounts committee in parliament? संसद में लोक लेखा समिति के अध्यक्ष को नियुक्त किसके द्वारा किया जाता है? Correct answer is option A, by the speaker of Lok Sabha. दोस्तों अभी लोक लेखा समिति के जो अध्यक्ष हैं अधीर रंजन चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। When can parliament make a law on a subject in the state list? संसद राज्य सूची के कि, किसी विषय पर कानून कब बना सकती है? And correct answer is option A, if Rajya Sabha passes such a resolution. ये हम पहले ही देख चुके हैं, ये आर्टिकल 249 में बताया है कि राज्यसभा अगर रिजोल्यूशन पास कर दे तो स्टेट लिस्ट में जो सब्जेक्ट दिए गए हैं उस पर भी लॉ बना सकता है parliament. Next question, when can a privilege motion be brought against a minister? किसी मंत्री के विरुद्ध विशेषाधिकार प्रस्ताव कब लाया जा सकता है? And correct answer is option D, both A and B. अब देख लेते हैं कि ए और बी क्या है। When the minister withhold the fact of a case, मतलब कि मिनिस्टर जो है वो किसी केस की सच्चाई को छुपाता है, वो बताने की कोशिश जो है नहीं करता। When the minister gives a wrong description of a fact, अगर वो किसी फैक्ट के बारे में गलत जानकारी दे या उस जानकारी को छुपाने की कोशिश करे तो उनके खिलाफ लाया जा सकता है विशेषाधिकार प्रस्ताव। Next question, What is the age of an adult of a citizen as per the law enacted by the Parliament in the year 1989? संसद द्वारा वर्ष उन्नीस सौ नवासी में निर्मित कानून के अनुसार एक नागरिक के वयस्क होने की आयु कितनी है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। आपको पता ही है एडल्ट होने की जो एज होती है वो 18 ईयर है। Next question, Directive principle of state policy is a cheque that is paid at the convenience of the bank. Whose statement is this? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधानुसार अदा किया जाता है। ये कथन किसका है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए के टी शाह। दोस्तों हमारे कॉन्स्टिट्यूशन जब बनकर तैयार हुआ और जब बन रहा था उस टाइम पे बहुत सारे ज्यूरिस्ट ने अपना अपना ओपिनियन दिया है। कभी-कभी ऐसे स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ये स्टेटमेंट किसने कहा, ये स्टेटमेंट किसने कहा, तो एक इन सब चीज़ों को आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The fundamental duties in the constitution were included on recommendation of which committee? भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य किस समिति की अनुशंसा पर शामिल किए गए थे? Correct answer is option A Swaran Singh committee. दोस्तों इस कमेटी के रिकमेंडेशन पर ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक नया पार्ट ऐड किया गया और वो था पार्ट फोर ए। इसमें एक नया आर्टिकल ऐड किया गया आर्टिकल फिफ्टी वन ए। और इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना तो ज़रूरी था ही, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में एक नया पार्ट ऐड हो रहा है, तो वो था forty second constitutional amendment act 1976 के थ्रू ये नया part, part four A fundamental duties add किया गया, जिसमें टोटल उस टाइम पर तो 10 फंडामेंटल ड्यूटीज़ थे, अब 11 हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। The 11th fundamental duty was added to the Indian Constitution by which amendment? भारतीय संविधान में 11वें मूल कर्तव्य को किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया? And correct answer is option A 86 constitution amendment act 2002। दोस्तों ये पहले क्वेश्चन आप देख रहे हैं, मैंने बोला कि फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू जो है 10 फंडामेंटल ड्यूटीज को ऐड किया गया। कौन कौन सा है वो देखिए, 51 क्लॉज ए, इसमें ए से लेकर जे तक तो पहले से थे 10 फंडामेंटल राइट। बाद में इस 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2002 के थ्रू जो है एक नया फंडामेंटल ड्यूटी जे के बाद के को ऐड किया गया। अब हो चुका है टोटल 11। तो 11वें को कब ऐड किया गया है? 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2002 के तहत। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Fundamental duties are mainly placed in which two categories? मूल कर्तव्यों को मुख्यतः किन दो वर्गों में रखा जाता है? Correct answer is option C, both A and B, moral duties and civic duties. हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज में ये भी है कि महिलाओं की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, तो एक प्रकार से ये मोरल ड्यूटीज हो जाएगा, और हमें अपने नेशनल फ्लैग, नेशनल एंथम इसके रिस्पेक्ट करनी चाहिए, ये हमारे एक सिविक ड्यूटी हो जाएगा। तो मोरल ड्यूटी और सिविक ड्यूटी इन दोनों से मिलकर बना है हमारा फंडामेंटल ड्यूटी, तो हम इसको दो वर्ग में कैटेगराइज कर सकते हैं।
Next question, which duty is considered as a respecting the high ideals of the freedom struggle under the fundamental duties? मूल कर्तव्यों के अंतर्गत स्वतंत्रता संग्राम के उच्च आदर्शों का सम्मान कौन सा कर्तव्य माना जाता है? And correct answer is option A, moral duties. देखिए दोस्तों, आपको पता ही होगा हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स थे जिन्होंने हमारे देश को आज़ाद करवाया, उनके कुछ अपने विचार थे, कुछ उच्च आदर्श थे, उनकी हमें हमेशा रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो ये एक प्रकार का मोरल ड्यूटीज़ है कि आपको ऐसा करना चाहिए। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। It is duty of every Indian citizen to renounce evil practice for the honour of women, it's mentioned in which article? महिलाओं के सम्मान के लिए कुप्रथाओं का त्याग करना प्रत्येक भारतीय नागरिक का कर्तव्य है, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? Correct answer is option A, article 51 clause A sub clause 5। इसको ऐसे भी बोल सकते हैं ना, आर्टिकल 51 क्लॉज ए और सब क्लॉज ई भी बोल सकते हैं। इसमें ही बोला गया है कि महिलाओं के रिस्पेक्ट कीजिए और ऐसी कुप्रथाओं को त्याग कर दीजिए जो महिलाओं के सम्मान के खिलाफ है। ये हमारा फंडामेंटल ड्यूटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। To whom do the fundamental duties apply? मूल कर्तव्य किन किस किन पर लागू होते हैं? And the correct answer is option A, only on citizen. अगर हम फंडामेंटल राइट्स की बात करें तो कुछ फंडामेंटल राइट्स तो सिर्फ सिटीजन्स के लिए होते हैं, लेकिन कुछ फंडामेंटल राइट्स सिटीजन के साथ साथ जो फॉरेनर्स हैं, जो इंडिया में रह रहे हैं, इंडिया के सिटीजनशिप नहीं है उनके पास, उनके पास भी होते हैं फंडामेंटल राइट्स। फंडामेंटल ड्यूटीज सिर्फ सिटीजन्स के लिए है, फॉरेनर्स के लिए नहीं है। क्लियर है? इसलिए करेक्ट ऑप्शन है option A, only on citizens. Next question, a person cannot be compelled to sing the national anthem in which case has the Supreme Court said so? किसी व्यक्ति को राष्ट्रगान गाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। सर्वोच्च न्यायालय ने किस मामले में ऐसा कहा था? Correct answer is option A, Bijoy Emmanuel versus state of Kerala 1986। दोस्तों क्या हुआ था कि केरला के स्कूल में तीन बच्चे थे, वो किसी पर्टिकुलर रिलीजन से आते थे। जब स्कूल में राष्ट्रगान गाया गया वो बच्चे खड़े हुए, लेकिन वो गाए नहीं। तो फिर वहाँ के जो हेड थे ना स्कूल के, उन्होंने उन तीनों बच्चों को स्कूल से निकाल दिया। ये केस गया फिर जब सुप्रीम कोर्ट के पास, तो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया और उन्होंने बोला कि देखिए राष्ट्रगान गाने के लिए ना आप किसी को ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। वो बच्चे राष्ट्रगान गाते टाइम खड़े हुए थे, इससे ये साबित होता है कि वो रिस्पेक्ट करते हैं। तो यही वो केस था Bijoy Emmanuel versus state of Kerala, और ये केस हुआ था 1986 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। How is the president elected in India? Bharat में राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार होता है? करेक्ट आंसर है option A, by indirect voting. देखिए दोस्तों, इलेक्शन जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए, दो तरह के इलेक्शन है, एक है डायरेक्ट इलेक्शन और दूसरा होता है इनडायरेक्ट इलेक्शन। डायरेक्ट इलेक्शन में जनता खुद वोट करती है, खुद जनता वोट करती है। इनडायरेक्ट इलेक्शन में क्या होता है, जनता ने जिसको वोट किया है, जो रिप्रेजेंटेटिव जनता ने चुना है, वो रिप्रेजेंटेटिव पार्टिसिपेट करते हैं इस इनडायरेक्ट इलेक्शन में। तो भारत का जो राष्ट्रपति का जो इलेक्शन होता है उसमें एमपीज, इलेक्टेड एमपीज और एमएलए पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इसलिए ये इनडायरेक्ट इलेक्शन है। हम तो वोट कर नहीं रहे हैं, जनता तो वोट नहीं कर रही, इसलिए ये डायरेक्ट इलेक्शन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who votes in the election of President of India? Bharat के राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान कौन करता है? Correct answer is option D, all of the above. Elected member of Rajya Sabha, elected member of Lok Sabha, elected member of legislative assemblies of states and union territories. मतलब हम शॉर्ट में बोले एमपीज एंड एमएलए, लेकिन कौन? ओनली इलेक्टेड, नॉट नॉमिनेटेड। ये सब पार्टिसिपेट करते हैं प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, ये वोटर्स होते हैं। क्लियर है? इसलिए ये है indirect election. Next question, the motion of presidential candidate of India must be ratified by at least how many members? Bharat के राष्ट्रपति उम्मीदवार के प्रस्ताव का अनुसमर्थन कम से कम कितने सदस्यों द्वारा किया जाना चाहिए? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, बाय 50 इलेक्टर्स। दोस्तों, ये जो 50 इलेक्टर्स है ना, ये प्रोविजन क्यों ऐड किया गया है? ताकि कोई भी गैर सीरियस जो व्यक्ति जो है, जो ज़्यादा सीरियस नहीं है प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, वो पार्टिसिपेट ना करे। इसलिए कोई व्यक्ति जब इलेक्शन में खड़ा होता है तो उसको 50 एमपीज का सपोर्ट चाहिए होता है, तब जाकर तो वो प्रेसिडेंट कैंडिडेट बन पाता है। इसलिए आम जनता जो है, हम आप प्रेसिडेंट कैंडिडेट नहीं बन पाते, हमारे पास कहाँ इतनी पहुंच है कि हम 50 एमपीज को लाएंगे 50, अ, 50 इलेक्टर्स बना के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, under what circumstances will the chief minister of a state not be eligible to vote in the election of president? राष्ट्रपति के निर्वाचन में किसी राज्य का मुख्यमंत्री किन परिस्थिति में मतदान करने के लिए पात्र नहीं होगा? And correct answer is option C, if he is a member of upper house in state legislature. इसको कैसे समझा जाए, देखिए, स्टेट लेजिस्लेचर में दो हाउस होता है, दो सदन होता है, एक होता है लेजिस्लेटिव असेंबली और दूसरा होता है लेजिस्लेटिव काउंसिल, विधानसभा और विधान परिषद। विधानसभा लेजिस्लेटिव असेंबली को बोला जाता है लोअर हाउस और लेजिस्लेटिव काउंसिल को बोला जाता है अपर हाउस। अब प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं एमपीज और एमएलए, और वो भी इलेक्टेड। ये जो लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो मेंबर है, जिनको बोलते हैं हम एमएलसी, ये पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। अब आप क्वेश्चन के ऑप्शन को देखिए यहाँ पर, if he is a member of upper house in legislative in state legislature, अपर हाउस कौन से हैं? लेजिस्लेटिव काउंसिल है ना, तो इसके मेंबर तो पार्टिसिपेट ही नहीं करते, इसलिए ऑप्शन सी जो है करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। Who is part of the President's electoral college but does not participate in his impeachment? कौन राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल का तो भागी है परंतु वह उसके महाभियोग में भाग नहीं लेता? And correct answer is option D. देखिए दोस्तों, प्रेसिडेंट को जो रिमूव करने का प्रोसेस होता है उसको बोलते हैं इम्पीचमेंट, और इम्पीचमेंट में पार्टिसिपेट करते हैं ओनली एमपीज, मतलब लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य। अब लेजिस्लेटिव असेंबली विधानसभा के या फिर किसी भी स्टेट या यूनियन टेरिटरीज के सदस्य जो हैं, मतलब लेजिस्लेटिव असेंबली के सदस्य पार्टिसिपेट नहीं करते इम्पीचमेंट में, तो ये सारे ही जो हैं पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं किसमें, इम्पीचमेंट में। लेकिन ये प्रेसिडेंट के इलेक्शन में तो पार्टिसिपेट करते ही हैं, क्योंकि एमएलए जो हैं वो तो पार्टिसिपेट कर रहे हैं ना प्रेसिडेंट के इलेक्शन में। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, ये सभी जो हैं नहीं होते participate. Next question, A member of parliament or legislative assembly can be elected president, but what are the condition for that? संसद अथवा विधानसभा का कोई सदस्य राष्ट्रपति निर्वाचित हो सकता है, परंतु उसकी क्या शर्त है? Correct answer is option A, after being elected he will be he will have to give up his membership. देखिए दोस्तों, पार्लियामेंट या लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर, मतलब कोई एमपी हो या एमएलए हो, अगर वो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करता है और अगर वो जीत जाता है तो, तो जिस दिन वो प्रेसिडेंट का शपथ लेगा ना, उसका पुराना सभी पोस्ट उसी दिन से खत्म हो गया मान लिया जाता है, क्योंकि एक व्यक्ति दो बड़े-बड़े पोस्ट में तो नहीं बैठ सकता एक साथ। क्लियर है? इसलिए option A, after being elected he will have to give up his membership. और ये उसका कोई इच्छा पर निर्भर नहीं करता है, जिस दिन वो प्रेसिडेंट का पोस्ट लेता है पुराना सारा पोस्ट अपने आप ही खत्म हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Who prepares the president address to parliament? संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? And correct answer is option A, union cabinet. देखिए दोस्तों, इसकी बात कही गई है आर्टिकल 87 में। क्या होता है प्रेसिडेंट एड्रेस, मतलब ये हो सकता है प्रेसिडेंट का स्पीच भी कह सकते हैं हम इसको। इसको कॉन्स्टिट्यूशन के लैंग्वेज में बोला जाता है स्पेशल एड्रेस। एक प्रकार से भाषण देता है कौन? प्रेसिडेंट। कब कब देता है? जब भी कोई जनरल इलेक्शन हो और फर्स्ट सेशन बुलाया जाए तो फर्स्ट सेशन के पहले दिन जो है वो प्रेसिडेंट जो है अपना भाषण देता है, और हर साल जो पहला सेशन होता है उसमें भी प्रेसिडेंट जो है वो अभिभाषण या फिर बोल सकते हैं स्पेशल एड्रेस देता है। क्लियर है? और इसको रेडी कौन करता है? Union cabinet. Next question, Which constitutional amendment has empowered the president to send any matter back to Council of Minister for reconsideration? राष्ट्रपति को कोई भी विषय पुनर्विचार के लिए मंत्रिपरिषद को वापस भेजने का अधिकार किस संविधान संशोधन द्वारा प्रदान किया गया है? And correct answer is Option A by the forty fourth constitutional amendment. और ये अमेंडमेंट कब हुआ? 1976 में। अब देखिए क्या होता है, हमारा आर्टिकल 74 का क्लॉज 1 ये बोलता है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर एडवाइस करेगा किसको, प्रेसिडेंट को, कि क्या करना है और क्या नहीं। बात ये आती है क्या प्रेसिडेंट बाउंडेड है, वो बाध्य है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो एडवाइस करेगा उसको मानना ही पड़ेगा। एक कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976, और ये बोला गया कि हाँ भाई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर प्रेसिडेंट को जो एडवाइस कर देना वो मानना ही पड़ता है। बाद में फिर से अमेंडमेंट किया गया फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1978, और ये बोला गया प्रेसिडेंट एक बार काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने जो एडवाइस दिया है उसको लौटा सकता है, लेकिन वही एडवाइस फिर से काउंसिल ऑफ मिनिस्टर प्रेसिडेंट को दे तो फिर अब प्रेसिडेंट बाउंडेड है, अब उसको मानना ही पड़ेगा। क्लियर है? ये हमारा क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Under which article of Indian Constitution the President can withhold his assent to a bill passed by both houses of Parliament? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किसी विधेयक पर अपनी स्वीकृति रोक सकते हैं? Correct answer is option A article 111। देखिए क्या होता है दोस्तों, कोई भी बिल जो है उसको एक्ट बनाना है तो सबसे पहले तो उसको पार्लियामेंट के दो हाउस से पास होना चाहिए, लोकसभा और राज्यसभा, और दोनों हाउस से पास होने के पास जाता है वो प्रेसिडेंट के पास। प्रेसिडेंट के पास भी कई सारे पावर हैं। एक तो वो बिल पर अगर अपना एसेंट दे दे तो वो बिल बन जाएगा एक्ट, हो सकता है वो मना कर दे तो फिर वो वहीं ख़त्म हो जाएगा, या हो सकता है वो अपने पास ही रोक ले, कोई एक्शन ही ना ले, फिर भी वो बिल ख़त्म हो गया। और जो लास्ट पावर होता है वो ये होता है कि वो उस बिल को वापस लौटा सकता है और बोलेगा कि जाइए कुछ सुधार करके लाइए। तो ये चौथा जो है पावर प्रेसिडेंट के पास है। लेकिन मनी बिल में जो है प्रेसिडेंट जो है वापस नहीं लौटा सकता है मनी बिल को। क्लियर है? तो ये जो पावर की हमने बात की ना, वो साइन कर सकता है, रोक सकता है, या फिर कोई भी एक्शन लेने से मना कर सकता है या वापस लौटा सकता है। ये आर्टिकल 111 में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Under which article can the President provide for the discharge of the function of the governor in certain contingencies? किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति कुछ आकस्मिकताओं में रा, राज्यपाल के कार्यों के निर्वहन हेतु उपबंध कर सकता है? And correct answer is option A article 160 के अंडर। देखिए दोस्तों, गवर्नर के जो काम हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन में भी बताए गए हैं और पार्लियामेंट बाय लॉ भी बताया है, लेकिन कभी-कभी गवर्नर के पास अचानक से कोई ऐसा काम आ गया जिसका जिक्र ना तो कॉन्स्टिट्यूशन में है और ना ही पार्लियामेंट के किसी लॉ में है, तो उस टाइम पे पावर चला जाता है प्रेसिडेंट के पास, फिर वहां पर प्रेसिडेंट काम करेगा। क्लियर है? और ये बात बताया गया आर्टिकल 160 में।
Next question, in which only case did the president of India exercise the power of pocket veto? Bharat के राष्ट्रपति ने किस एकमात्र मा-, मामले में जेब वीटो की शक्ति का प्रयोग किया था? And correct answer is option A, India post office amendment bill, और ये आया था 2006 में। दोस्तों ये पॉकेट वीटो क्या है? पॉकेट वीटो में क्या होता है, जब भी प्रेसिडेंट के पास कोई बिल आता है उनके हस्ताक्षर के लिए, उनके एसेंट के लिए, प्रेसिडेंट कोई एक्शन ही नहीं लेता, ना वो हाँ बोलता है ना वो ना बोलता है, वो अपने पॉकेट में डाल लेता है। मान के चलिए, मतलब वो कोई एक्शन नहीं ले रहा है, इसलिए इसका नाम रखा गया पॉकेट वीटो। उन्होंने अपने जेब में ही रख लिया, ना हाँ बोला ना ना, इसको बोला जाता है पॉकेट वीटो। तो इंडिया पोस्ट ऑफिस बिल को ही उन्होंने अपने पॉकेट में डाल लिया था। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Who has the constitutional right to declare a geographical area as scheduled area? किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार किसे प्राप्त है? And correct answer is option A, to the president. Example से समझते हैं ये शेड्यूल एरिया क्या होता है। इसको मैं मान लेती हूँ ये जो सर्कल है ये कोई स्टेट है, इस स्टेट में इस पर्टिकुलर एरिया में एसटीज रहते हैं। अब आपको पता ही होगा कि जो ट्राइबल्स होते हैं उनका अपना रिचुअल्स है, कल्चर है, कस्टम है। अगर इनके कल्चर को सेफ ना रखा जाए तो वो तो ख़त्म हो जाएगा ना। इसलिए क्या होता है, इस एरिया को डिक्लेयर कर दिया जाता है शेड्यूल एरिया, और फिर यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन और यहाँ का कंट्रोल जो है इसके लिए अलग से प्रोविज़न बनाया जाता है। इसको डिक्लेयर करने का काम, काम कौन करता है? As a schedule area president. Clear है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। What is the president's monthly salary at present? वर्तमान में राष्ट्रपति का मासिक वेतन कितना है? सही आंसर है ऑप्शन बी 5 लाख। और 5 लाख जो सैलरी मिल रहा है मंथली वो टैक्स फ्री है। साथ ही साथ आपको पता ही होगा राष्ट्रपति भवन भी है। कितने कमरे हैं टोटल राष्ट्रपति भवन में? थ्री फोर्टी, तीन सौ चालीस कमरे हैं। और साथ ही साथ जो है पूरी लाइफ के लिए फ्री मेडिकल फैसिलिटी मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who can be the maximum duration of zero hour in the Lok Sabha? Lok Sabha में शून्यकाल की अवधि अधिक से अधिक कितनी हो सकती है? And correct answer is option B 1 hour. देखिए दोस्तों, ये जो 1 आवर होता है ना, 0 आवर, इसमें जो है सवाल पूछा जाता है मिनिस्टर से कि आपने अब तक क्या किया और क्या नहीं किया, और इसी का जवाब देना होता है इस 0 आवर में। और ये स्टार्ट हो-, होता है दोपहर में 12 बजे के बाद, क्वेश्चन आवर के बाद, और जो नॉर्मल सेशन होता है उसके पहले ये बीच में होता है 0 आवर। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The sovereignty of Indian parliament is restricted by whom? भारतीय संसद की संप्रभुता किसके द्वारा प्रतिबंधित है? करेक्ट आंसर है Option A from judicial review. देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पर पार्लियामेंट सुप्रीम नहीं है, हमारे यहाँ पर है एक जुडिशरी। क्या होता है, पार्लियामेंट अगर कोई ऐसा लॉ बना दिया जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, तो सुप्रीम कोर्ट के पास ये अथॉरिटी होती है कि वो उस एक्ट को नल एंड वॉइड कर दे। तो ये जो प्रोसेस है ना सुप्रीम कोर्ट के, ये जो पावर है कि वो पार्लियामेंट के द्वारा बनाए गए किसी भी एक्ट को नल एंड वॉइड कर दे, उसको बोला जाता है जुडिशियल रिव्यू। और यही जुडिशियल रिव्यू जो है वो पार्लियामेंट के, पार्लियामेंट को सुप्रीम होने से रेस्ट्रिक्ट करता है। क्लियर है? अगर आप ब्रिटेन के पार्लियामेंट की बात करें तो वो फिर सुप्रीम है, वो वहाँ पर जुडिशियल रिव्यू जैसा कोई सिस्टम नहीं है। पार्लियामेंट जो लॉ बनाता है वहाँ का जो कोर्ट है वो कोई भी इंटरफेयर नहीं कर सकता। ये मेन डिफरेंस है हमारे इंडिया और ब्रिटेन के पार्लियामेंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Who among the following put forward the idea of Constituent Assembly for India for the first time? Bharat के लिए संविधान सभा का पहली बार विचार किसने रखा था? And the correct answer is option D, M N Roy. 1934 में इन्होंने सबसे पहले जो है अपना आइडिया रखा था कि एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बननी चाहिए और इस देश का अपना खुद का संविधान होना चाहिए। इसका करेक्ट आंसर होगा एम एन रॉय। दोस्तों 100 क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं, उम्मीद है आपने सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे से पढ़े होंगे। अब दो क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे देंगे कमेंट में। Who appoints the chairman of Public Account Committee in Parliament? आसान सा सवाल है, आंसर दीजिए कमेंट में। और सेकंड क्वेश्चन है हमारा, who was the first president of India elected unopposed? दोस्तों हमारे ई बुक की वेबसाइट लॉन्च हो गई है, इसे आप नोट कर लें। इसमें हमारे 2022-2023 के करंट अफेयर और सभी सब्जेक्ट की पेड पीडीएफ मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। आपका अपना खुद का कोई सजेशन हो कि मैम नेक्स्ट टॉपिक क्या चाहते हैं आप, तो आप मुझे कमेंट में बताइए, फिर हम नेक्स्ट वीडियो उस टॉपिक पर लेकर आएंगे। मिलेंगे हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।